नमो नमः। संस्कृतकक्षायां भवतां भवतीनां च पुनरेकदा स्वागतम्। अहमस्मि अशोककुमारः। अद्य वयं शेमुषि द्वितीयभागः इति पुस्तकस्य द्वादशं पाठं पठिष्यामः। अस्य पाठस्य शीर्षकम् अस्ति अन्योक्तयः। आदौ शीर्षकस्य अर्थं जानीमः। अन्योक्तयः अर्थात् अन्यधन उक्तयः। अन्योक्तयः अर्थात् अप्रत्यक्षाणि परोक्षाणि संकेतमाध्यमेन कथितानि च वचनानि। अस्य अर्थः अस्ति अन्येषां कृते कथिताः उक्तयः अन्योक्तयः भवन्ति। अन्योक्तयः इति पदम् इकारान्तस्य स्त्रीलिङ्गस्य अन्योक्तिः इति शब्दस्य प्रथमाविभक्तेः बहुवचनान्तरूपम् इति। प्रिय छात्रों, संस्कृत की इस कक्षा में मैं अशोक कुमार एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं। आज हम सेमुषि द्वितीय भाग इस पुस्तक के बारहवें पाठ को पढ़ेंगे। पाठ का शीर्षक है अन्योक्तयः। यह शब्द इकारांत स्त्रीलिंग शब्द अन्योक्ति का प्रथमा विभक्ति का बहुवचनांत रूप है। यह अन्य और उक्तयः इन दो पदों के संधि करने से बना है। छात्राः, पूर्वं वयं भूमिकां पठामः। प्रस्तुतोऽयं पाठः अन्योक्तिविषये वर्तते। अन्योक्तिः नाम अप्रत्यक्षरूपेण व्याजेन वा कस्यापि दोषस्य निन्दायाः कथनं, गुणस्य प्रशंसा वा। संकेतमाध्यमेन व्याज्यमानाः प्रशंसादयः झटिति चिरकालञ्च बुद्धौ अवतिष्ठति। अत्रापि विविधेभ्यः ग्रन्थेभ्यः संकलितानाम् अन्योक्तीनां संग्रहो वर्तते। एतेषु श्लोकेषु राजहंस, कोकिल, मेघ, मालाकार, तडाग, सरोवर, चातकादीनां माध्यमेन जीवनस्य महत्वपूर्णाः विषयाः कथिताः सन्ति। एताभिः अन्योक्तिभिः सत्कर्म प्रति गन्तुं प्रेरणा प्राप्यते। छात्राः अन्येषां कृते याः उक्तयः कथ्यन्ते ताः उक्तयः अन्योक्तयः अत्र पाठे संकलिताः वर्तन्ते। अस्मिन् पाठे षष्ठश्लोकं सप्तमश्लोकं च अतिरिच्य ये श्लोकाः सन्ति ते पंडितराज जगन्नाथस्य भामिनी विलास इति गीतिकाव्यात् संकलिताः सन्ति। षष्ठः श्लोक महाकवि माघस्य शिशुपालवधं वधम् इति महाकाव्यात् गृहीतः अस्ति। सप्तमः श्लोकः महाकवि भर्तृहरेः नीतिशतकात् उद्धृतः अस्ति। छात्रों, पहले पाठ की भूमिका को जान लेते हैं। अन्योक्ति का अभिप्राय है किसी की प्रशंसा अथवा निंदा अप्रत्यक्ष रूप से अथवा किसी बहाने से करना। जब किसी प्रतीक या माध्यम से किसी के गुण की प्रशंसा या दोष की निंदा की जाती है, तब वह पाठकों के लिए अधिक ग्राह्य होती है। छात्रों, भाव यह है कि जब अन्य व्यक्तियों के लिए जो बातें कही जाए वो अन्योक्ति कहलाती है। प्रस्तुत पाठ में ऐसी ही सात अन्योक्तियों का संकलन है, जिनमें राजहंस, कोकिल, मेघ, मालाकार, सरोवर तथा चातक के माध्यम से मानव को सद्वृत्तियों एवं सत्कर्मों के प्रति प्रवृत्त होने का संदेश दिया गया है। इस पाठ में छठे और सातवें श्लोक को छोड़कर अन्य सभी उक्तियां पंडित जगन्नाथ द्वारा रचित भामिनी विलास नामक गीति काव्य से लिए गए हैं। छठा श्लोक महाकवि भास की रचना शिशुपाल वध से और सातवां श्लोक महाकवि भर्तृहरि के नीति शतक से लिया गया है। अधुना प्रथमं श्लोकं पठामः। एकेन राजहंसेन या शोभा सरसो भवेत्, न सा बकसहस्रेण परितस्तीरवासिना। अधुना अस्य सुभाषितस्य पदच्छेदं जानीमः। एकेन राजहंसेन या शोभा सरसः भवेत्, न सा बकसहस्रेण परितः तीरवासिना। अधुना अन्वयं पश्यामः। एकेन राजहंसेन सरसः या शोभा भवेत्, परितः तीरवासिना बकसहस्रेण सा शोभा न भवति। अधुना अन्वयं पश्यामः। एकेन राजहंसेन सरसः या शोभा भवेत्, परितः तीरवासिना बकसहस्रेण सा शोभा न भवति। छात्राः, अधुना अन्वयं पश्यामः।
एकेन राजहंसेन सरसः या शोभा भवेत्, परितः तीरवासिना बकसहस्रेण सा शोभा न भवति। छात्राः, अधुना अस्य भावार्थं पश्यामः। सरोवरे यदि एकः अपि राजहंसः भवति तर्हि अपि सरोवरः शोभते, किन्तु सरोवरस्य तटं परितः यदा सहस्रं बकाः अपि भवेयुः तदा अपि सरोवरः न शोभते। अर्थात सहस्रस्य बकानाम् अपेक्षया एकस्य राजहंसस्य महत्त्वम् अधिकम् अस्ति। अस्य हिंदी अर्थं पश्यामः। छात्रों, एक राजहंस के द्वारा तालाब की जो शोभा होती है वह तालाब के किनारे चारों ओर रहने वाले हजारों बगुलों से बिल्कुल भी नहीं होती। अर्थात हजारों बगुलों की अपेक्षा एक राजहंस का महत्व अधिक होता है। बच्चों, हंस और बगुले की तुलना करने वाला एक और संस्कृत श्लोक संस्कृत साहित्य में मिलता है, जो आपने अवश्य पढ़ा या सुना होगा। हंस श्वेतः बकश्वेतः को भेद बक हंसयो, निर्क्षीर विवेके तु हंसो हंसः बको बकः। अर्थात हंस भी श्वेत रंग का होता है और बगुला भी, फिर इन दोनों में क्या अंतर है? श्लोक की अगली पंक्ति में बताया गया है कि दूध और पानी को यदि मिश्रित करके हंस के सामने रख दिया जाए तो हंस उसमें से केवल दूध दूध को ग्रहण कर लेगा और पानी को छोड़ देगा। बगुले में यह सामर्थ्य नहीं होता बच्चों। बगुला तो दूध और पानी दोनों को ही पी जाता है, इसलिए हंस को विशेष माना गया है। अतः हजारों बगुलों के स्थान पर एक राजहंस से ही सरोवर की शोभा अधिक होती है। छात्राः, अधुना पाठे आगतान् केषाञ्चित् शब्दान् शब्दानाम् अर्थान् पश्यामः। छात्राः, अधुना पाठे आगतानां केषाञ्चित् शब्दानाम् अर्थान् पश्यामः। राजहंसेन हंसानां राजा तेन। सरसो भवेत्, सरसः धन भवेत्। सरसः अर्थात तडागस्य सरोवरस्य वा तालाब की। बकसहस्रेण बकानां सहस्रेण हजारों बगुलों से। परितस्तीरवासिना परितः धन तीरवासिना। तीरवासिना अर्थात तीरे वसति इति तीरवासी तेन अर्थात तटवासिना। तालाब के किनारे रहने वाले बक समूह के द्वारा। अधुना द्वितीयं श्लोकं पठामः।
भुक्ता मृणालपटली भवता निपीता न्यम्बूनि यत्र नलिनानि निषेवितानि। हे राजहंस वद तस्य सरोवरस्य कृत्येन केन भवितासि कृतोपकारः। कृत्येन केन भवितासि कृतोपकारः। अधुना अस्य पदच्छेदं पश्यामः। भुक्ता मृणालपटली भवता निपीतानि अम्बूनि यत्र नलिनानि निषेवितानि रे राजहंस वद तस्य सरोवरस्य कृत्येन केन भवितासि कृतोपकारः। अधुना अन्वयं पश्यामः। यत्र भवता मृणालपटली भुक्ता अम्बूनि निपीतानि नलिनानि निषेवितानि रे राजहंस तस्य सरोवरस्य केन कृत्येन कृतोपकारः भविता असि वद। अधुना अस्य भावार्थं पश्यामः। हे राजहंस, भवान् यस्य सरोवरस्य कमलनालसमूहं खादितवान्, सम्पूर्णं जलं पीतवान्, कमलानि च सेवितवान्, अर्थात् सः सरोवरः भवतः कृते बहु किमपि कृतवान्। अधुना वद, भवान् तस्य उपकारस्य प्रत्यर्पणं कथं करिष्यति इति कथयतु। हिन्द्यर्थः, हे राजहंस, जहाँ तुम्हारे द्वारा कमल नालों के समूह को खाया गया है, जिस सरोवर का पानी पिया गया, कमलों का सेवन किया गया, उस सरोवर का किस कार्य से प्रत्युपकार करोगे, यह बताइए। अर्थात छात्रों, इसमें कहा गया है कि हंस, तुमने सरोवर के कमलनाल खाए हैं, सरोवर का पानी पिया है, सरोवर ने तुम पर बहुत सारा उपकार किया है। अब अपने कौन से कार्य से, किस तरह से इस उपकार का बदला आप चुकाओगे? शब्दार्थाः भुक्ता खादिता। अत्र त प्रत्यय अस्ति छात्रः। मृणालपटली, मृणालानां पटली, षष्ठी तत्पुरुष समासः।
कमलनाल समूहः कमलनालों का समूह। निपात्यन्यम्बुनि निपीतानि धन अम्बुनि निपीतानि निःशेषेण पीतानि भली भांति पिए गए। अम्बुनि जलानि जल। नलिनानि कमलानि कमल। निषेवितानि सेवितानि सेवन किए गए। कृतोपकारः कृतः उपकारः येन सः बहुव्रीहि समासः। उपकार करने वाला। कृत्येन कार्येण कार्य से। भविता भविष्यति होगा। अधुना तृतीयं श्लोकं पठामः। तोयैरल्पैरपि करुणया भीमभानौ निदाघे मालाकारव्ययरचि भवता या तरोरस्य पुष्टिः सा किं शक्या जनयितुमिह प्रावृषेण्येन वारां धारासारानपि विकिरता विश्वतो वारिदेन। अधुना पदच्छेदं पश्यामः। तोयैः अल्पैः अपि करुणया भीमभानौ निदाघे मालाकार व्यरचि भवता या तरोः अस्य पुष्टिः सा किं शक्या जनयितुम् इह प्रावृष्येण वारां धारासारान् अपि विकिरता विश्वतः वारिदेन। छात्रा, अस्य श्लोकस्य अधुना अन्वयं पश्यामः। हे मालाकार, भीमभानौ निदाघे अल्पैः तोयैः अपि भवता करुणया अस्य तरोः या पुष्टिः व्यरचि वारां प्रावृष्येण विश्वतः धारासरान् अपि विकिरता वारिदेन इह जनयितुं सा पुष्टि किं शक्या? अधुना अस्य भावार्थं पश्यामः। अत्यधिके ग्रीष्मकाले वृक्षः स्वल्पं जलं प्राप्नोति चेत् अपि तस्य वृद्धिः भवति, किन्तु वर्षाकाले यदा जलस्य आवश्यकता न भवति तदा वृक्षाय यदि अत्यधिकं जलं दद्मः तर्हि तेन जलदानेन किमपि प्रयोजनं न अस्ति।
अर्थात आवश्यकता काले मनुष्यस्य कृतस्य साहाय्यस्य महत्त्वम् एव अत्यधिकम् अस्ति। हिंद्यर्थः, हे माली, इस ग्रीष्म काल की भयंकर गर्मी में थोड़े से जल से ही आपके द्वारा करुणापूर्वक इस वृक्ष का जो संवर्धन किया गया है, क्या वर्षाकालीन जल के चारों ओर से धाराओं के बरसाते हुए बादलों के द्वारा यह संवर्धन, यह पोषण संभव है? भाव यह है कि आवश्यकता के समय की गई सहायता का महत्व अधिक होता है छात्रों। व्यक्ति उसी के प्रति ही कृतज्ञ होता है। शब्दार्थाः तोयैरल्पैरपि, तोयैः धन अल्पैः धन अपि, अल्पैः तोयैः अत्र छात्राः अल्पैः इति पदं तोयैः इति पदस्य विशेषणमस्ति, अर्थात थोड़े से जल के द्वारा। भीम भानौ, भीमः भानुः यस्मिन् सः भीमभानु तस्मिन्, अर्थात सूर्य के प्रचंड होने पर या सूर्य के अत्यधिक तपने पर। निदाघे ग्रीष्मकाले, ग्रीष्मकाल में, तरोः वृक्षस्य, वृक्ष की, पुष्टि पुष्टता संवर्धनम वा पालन पोषण, व्यरचि रचना कृता अर्थात की, जनयितुम उत्पादयितुम उत्पन्न करने के लिए, प्रावृष्येण वर्षाकालिकेन वर्षाकालिक के द्वारा, वाराम जलानाम जलों के, धारासारान धराणाम आसारान अर्थात धाराओं का प्रवाह, विकिरता वर्षयता बरसाते हुए, विश्वतः परितः चारों ओर, वारिदेन वारी ददाति इति वारिदः तेन अर्थात मेघेन बादलों के द्वारा, शक्याः संभवाः संभव है, शक्या संभवा। अधुना चतुर्थं श्लोकं पठामः। छात्राः, अद्य वयम् अन्योक्तयः इति पाठं पठितवन्तः।
प्रथमे श्लोके वयं पठितवन्तः यत् सरस्तीरे निवसतां सहस्रं बकानाम् अपेक्षया एकेन राजहंसेन एव सरोवरस्य शोभा भवति। अस्मिन् एव भावे अपरं श्लोकम् अपि अस्ति, भवन्तः श्रुतवन्तः स्युः अथवा पठितवन्तः स्युः। वरम् एको गुणी पुत्रो न च मूर्खशतान्यपि, एकश्चन्द्रस्तमो हन्ति न च तारागणैरपि। प्यारे बच्चों, आज हमने इस श्लोक में पढ़ा है कि सैकड़ों मूर्ख पुत्रों की अपेक्षा एक गुणवान पुत्र ही अच्छा होता है। जैसे सैकड़ों तारे मिलकर के अंधकार को दूर नहीं कर सकते, पर एक अकेला चंद्रमा दूर कर देता है। जैसे बच्चों चंद्रमा का महत्व अधिक है, उसी तरह से पाठ के पढ़ाए गए श्लोक के अनुसार हमने जाना कि सरोवर के किनारे रहने वाले हजारों बगुलों की अपेक्षा एक राजहंस ही सरोवर की शोभा बढ़ाता है। द्वितीय श्लोके वयं पठितवन्तः यत् राजहंसेन सरोवरे स्थितानां कमलानां भक्षणं कृतं, सरोवरस्य जलं पीतम्। अधुना राजहंसस्य कृते प्रश्नः जायते यत् सः केन कार्येण प्रत्युपकारं करिष्यति। बच्चों, दूसरे श्लोक में हमने पढ़ा कि राजहंस सरोवर में स्थित कमलों का भक्षण करता है, सरोवर का पानी पीता है। प्रश्न यह उठता है कि राजहंस अपने किन कार्यों के द्वारा प्रत्युपकार करेगा। बच्चों, हम भी समाज में रहते हैं, समाज हमें बहुत कुछ देता है, बदले में हम समाज को क्या दे सकते हैं, अपने किन कार्य से समाज का प्रत्युपकार कर सकते हैं, यह सोचने का विषय है। तृतीय श्लोके अस्माभिः पठितं यत् ग्रीष्मकाले स्वल्पम् अपि जलं वृक्षस्य जीवनं रक्षति, तं पोषयति। किं वर्षाकाले यद् महता प्रमाणेन वृष्टिः भवति तदा किं तस्य महत्त्वं न्यूनीकर्तुं शक्नोति? छात्रों, तीसरे श्लोक में हमने पढ़ा कि माली के द्वारा भयंकर ग्रीष्म काल में थोड़े से पानी के द्वारा वृक्ष की जिस तरह से पुष्टि की जाती है, उसका पोषण किया जाता है, उसका महत्व वर्षा ऋतु में निरंतर बहता हुआ पानी कम नहीं कर सकता। छात्राः, अद्य वयम् एतावन्तम् एव अंशं पठिष्यामः। अग्रे नूतनं ज्ञानवर्धकं विषयं स्वीकृत्य पुनः आगमिष्यामि। भवेत् तावत् सुखं मङ्गलम्। धन्यवादः।